LM technical में आप सभी का स्वागत है। एक और न्यू वैकेंसी का फाइनली नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। ये जो वैकेंसी आपकी आ रही है एसएससी एमटीएस और हवलदार के पोस्ट पे आपकी नई वैकेंसी 2024 की ऑलरेडी जारी हो चुकी है। अभी आपको संपूर्ण जानकारी देंगे क्या सिलेक्शन प्रोसेस है, क्या लिमिट रखा गया है, कौन कौन यह फॉर्म भर सकता है, क्या क्वालिफिकेशन मांगा गया है, सारा कुछ आपको प्रोसेस बताएंगे। अभी आपको फोन के स्क्रीन पर नोटिफिकेशन भी दिखाएंगे। अब आपको बता दें, अगर चैनल पर नए होंगे तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करके टेलीग्राम आप ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पर हमने इसका नोटिफिकेशन ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर कोई कमेंट के माध्यम से कुछ पूछना चाहो तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हो, हम आपको रिप्लाई दे देंगे वहाँ पे। अब आपको बता दें SSC MTS and havaldar new vacancy 2024 के ऑलरेडी इसका नोटिफिकेशन शॉर्ट जारी हो चुका है। अभी आपको आगे फोन के स्क्रीन पर भी दिखाएंगे, वीडियो को स्किप मत करिएगा आप लोग। अब आपको बता दें इसमें जो टोटल पोस्ट आ रहा है, क्योंकि नोटिफिकेशन में आपका टोटल पोस्ट नहीं बताया गया है, इसमें जो टोटल पोस्ट आ रहा है आपका बावन सौ आपका इस बार टोटल पोस्ट आ रहा है, पांच हजार दो सौ आपका टोटल पोस्ट आ रहा है, क्योंकि इसमें ज्यादा आपका पोस्ट नहीं आता। इससे पहले आपकी वैकेंसी आई थी, उसका ऑलरेडी एग्जाम भी हो चुका है। अब आपको बता दें इसमें आपका apply date कब से हो रहा है, सात मई से ऑलरेडी आपका apply date स्टार्ट हो जाएगा और 6 जून 2024 आपका लास्ट डेट रहेगा। आप लोग उससे पहले आपका फॉर्म भर दीजिएगा, नहीं सर्वर का बहुत प्रॉब्लम हो जाता है तो आप लोग फॉर्म नहीं भर पाओगे। जैसे स्टार्ट होगा आप लोग फॉर्म अपना भर दीजिएगा। अब आपको बता दें इसमें जो एग्जाम आपका कब कराया जाएगा, एग्जाम डेट भी इसमें बता दिया गया है कि आपका एग्जाम कब से शुरू होगा। इसमें जुलाई अगस्त में आपका एग्जाम, इसमें 2024 में आपका एग्जाम करा लिया जाएगा, क्योंकि एग्जाम डेट भी इसमें बता दिया गया है। आप लोग अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए। अभी आगे सारा प्रोसेस आपको बताएंगे कि सिलेबस में क्या क्या है आपका, सिलेबस वन और सिलेबस टू आपका दो एग्जाम इसमें कराया जाएगा। सारा कुछ प्रोसेस आगे आपको बताएंगे। अब आपको बता दें फॉर्म फीस आपका जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस का इसमें मात्र आपका सौ रुपये फीस चार्ज लगेगा, जो कि ऑनलाइन आपको पेमेंट देना होगा। एससी एसटी का यहाँ पे कोई फीस चार्ज नहीं पड़ेगा, उनका फॉर्म फीस फ्री रहेगा। एज लिमिट अब आप समझ लीजिए, इसमें डिफरेंट डिफरेंट एज लिमिट है आपका। एसएससी एमटीएस के लिए मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए आपका, अगर आप एमटीएस में फॉर्म अप्लाई करना चाहते हो तो आपका इसमें अट्ठारह से पच्चीस साल आपकी एज लिमिट रखी गई है। और हवलदार के लिए अगर पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आपका अट्ठारह से सत्ताईस साल एज लिमिट इसमें रखी गई है। और दोनों पोस्ट के लिए आपको ओबीसी हो तो आपको तीन साल की छूट मिलेगी, एससी एसटी हो तो आपको एज में पांच साल की छूट दी जाएगी। ये आपको क्लियर हो गया होगा। क्वालिफिकेशन इसमें मात्र टेंथ पास रखा गया है दोनों पोस्ट के लिए। अगर आप दसवीं पास हो तो आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, लेकिन एक फॉर्म आप एक ही पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। दोनों
नोटिफिकेशन जो कि शॉर्ट में आपका जारी हुआ है, कैलेंडर आपका एग्जामिनेशन कैलेंडर आपका 2024 और 25 का ऑलरेडी जारी हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हो सिलेक्शन कमीशन आपका यहाँ पे बताया गया है और आपका टेंडर ये जारी हो चुका है। और यहाँ पे कब किसका पोस्ट का फॉर्म अप्लाई होना शुरू हो जाएगा, जैसे कि रेलवे का भी इस समय पर आपका एग्जामिनेशन कैलेंडर जारी हुआ है, यहाँ पर भी आपका जारी हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हो ग्रेड वन स्टोन मतलब आपका दिया गया है, ग्रेड सी का आपका स्टेनोग्राफिक का यहाँ पे दिया गया है। आपका यहाँ पाँच जनवरी से आपका शुरू हो रहा है, ऑलरेडी स्टार्ट भी हो चुका है। मई मार्च मतलब अप्रैल मई में आपका इसमें एग्जाम कराया जाएगा। यहाँ पे सारा डेटा आपका बताया गया है जो हम आपको बता रहे हैं, हम नोटिफिकेशन आपको प्रोवाइड कर देंगे टेलीग्राम पे। और यहाँ पे आप देख सकते हो जो कि आपका था सब इंस्पेक्टर और दिल्ली के पोस्ट पे आपका यहाँ पे जो आया था वैकेंसी आपका यहाँ पे बताया गया था पंद्रह फरवरी से आपका अप्लाई होगा और चौदह मार्च तक आपका फॉर्म अप्लाई होगा। अब मई जून में आपका इसमें एग्जाम कराया जाएगा, ये भी आपका बताया गया था। और यहाँ पे आप देख सकते हो जो कि आपका ये वैकेंसी आने वाला है, जिस जो हम अभी आपको बोर्ड पे आके समझाएंगे। मल्टीटास्किंग स्टाफ, अब यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, मल्टीटास्किंग स्टाफ का यहाँ पे बताया गया है, एम टी एस का पोस्ट है। और यहाँ पे एंड हवलदार का यहाँ पे बताया गया है। ये आपको क्लियर हो गया। सात मई से आपका स्टार्ट हो जाएगा 2024 से, सात मई से आपका फॉर्म अप्लाई होना शुरू हो जाएगा। छः जून आपका लास्ट डेट रहेगा और एग्जामिनेशन आपका जुलाई अगस्त में आपका इसमें एग्जाम कराया जाएगा। ये हमने आपको नोटिफिकेशन दिखा दिया, नहीं आप लोग देखते नहीं हो तो विश्वास नहीं करते हो, आप फिर आप लोग कमेंट करते हो कि हमने फेक वीडियो बनाया था, इसीलिए हमने आपको नोटिफिकेशन दिखा दिया। और यहाँ पे आप देख सकते हो एक प्रूफ और हम आपको बता दे रहे हैं। यहाँ पे आप देख लीजिए, यहाँ पे एसएससी जीडी का जो बताया गया था एग्जामिनेशन मतलब 2024 का आएगा। 27 अगस्त से आपका फॉर्म अप्लाई होना शुरू भी हो चुका था एसएससी जीडी का। और पच्चीस मतलब 27 सितंबर आपका 2024 लास्ट डेट था और दिसंबर से और जनवरी तक आपका इसमें बताया गया था एग्जाम कराया जाएगा। ऑलरेडी इसका एग्जाम हो रहा है, तो आप लोगों को भी पता होगा जिन्होंने फॉर्म भरा होगा। यह था आपका शॉर्ट नोटिस जो कि आपका जारी हुआ है। आगे पूरा प्रोसेस हम आपको बोर्ड पे समझा रहे हैं। अगर चैनल पर नए हो गए तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए।
पोस्ट के लिए आप फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हो, चाहे आप एसएससी एमटीएस में फॉर्म अप्लाई कर दीजिएगा, चाहे आप हवलदार के पोस्ट पे अपना फॉर्म अप्लाई कर लीजिएगा। सैलरी आपको बता दें तो आपकी वही सैलरी रहेगी इक्कीस हजार सात सौ से लेके उनहत्तर हजार एक सौ रुपये तक आपका इसमें पर मंथ आपका सैलरी दिया जाएगा। SSC MTS का है, आपको पता है इतना ही सैलरी आपको पर मंथ इसमें मिलता है। अब सिलेक्शन प्रोसेस पहले आप समझ लीजिए। इसमें आपका रिटन एग्जाम कराया जाएगा जो कि आपका सीबीटी मोड पे होगा, मतलब कंप्यूटर बेस आपका टेस्ट लिया जाएगा इसमें। उसके बाद फिजिकल टेस्ट होगा जो कि ओनली सिर्फ हवलदार के पोस्ट पे आपका फिजिकल इसमें होगा। वो आगे आपको प्रोसेस अभी हम बताएंगे। जैसे कि आप लोगों ने नोटिफिकेशन देखा, हमने आपको दिखाया, क्योंकि आप जब तक नोटिफिकेशन देखते नहीं तब तक आप विश्वास नहीं करते हो कि हाँ वैकेंसी आ चुकी है। इसका शॉर्ट नोटिस में बता दिया गया है कि आपका वैकेंसी ऑलरेडी कब से आपका अप्लाई होना शुरू होगा, क्योंकि आप तैयारी अपना शुरू कर दीजिए, इसीलिए इसका शॉर्ट नोटिस पहले ही आ जाता है कि आप लोग की तैयारी ना हो तो आप तैयारी अपना शुरू कर दीजिए। इसीलिए हमने आपको नोटिफिकेशन दिखा दिया, नहीं आप लोग कमेंट करोगे कि फेक वीडियो बना रहा है, इसलिए हमने आपको नोटिफिकेशन प्रूफ के साथ आपको दिखा दिया। इसमें आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई होगा, उसमें आपका इसमें मेडिकल करा के आपका फाइनल मेरिट इसमें जारी कर दिया जाता है। ये था आपका सिलेक्शन प्रोसेस। अब पहले आप जिसमें अनुमान बताया जा रहा है इस बार आपका 2024 में फॉर्म भरने का, इसमें 25 से 30 लाख आपका इस बार आपका इसमें फॉर्म भरेगा, क्योंकि जो अनुमान बताया जा रहा है ऑफिशियली अपडेट जो मिला है उसी के आधार पर हम बता रहे हैं 25 से 30 लाख आपका इसमें फॉर्म भरा जाएगा, लेकिन इतना नहीं भरा जाएगा, उससे कम ही भरा जाएगा।
अब आपको हम बता दें इसमें सिलेबस पेपर वन और पेपर टू आप पहले ध्यान से समझिएगा। पेपर वन अगर आप क्वालिफाई करोगे तो आप सेकंड पेपर के लिए एलिजिबल होगे, नहीं तो आप पेपर सेकंड का आपका नहीं चेक होगा। पेपर वन में आपका 40 क्वेश्चन आएगा 120 मार्क का रहेगा 45 मिनट टाइम मिलेगा, नो नेगेटिव मार्क आपका पेपर वन में आपका कोई प्रकार का नेगेटिव मार्क नहीं रहेगा। इसमें आपका 20 आपका रीजनिंग आएगा और 20 आपका हिंदी आएगा, दोनों मिला के आपका 40 क्वेश्चन रहेगा और 120 मार्क का रहेगा। ये आपको क्लियर हो गया होगा। ये पेपर वन है आपका सिलेबस। अब पेपर टू सिलेबस आप समझ लीजिए। पेपर टू में आपका 50 क्वेश्चन रहेगा, 150 मार्क का रहेगा, 45 मिनट टाइम मिलेगा और इसमें आपका एक बटा तीन आपका इसमें नेगेटिव मार्क रहेगा। इसे आप सही से समझिएगा। इंग्लिश से आपका इसमें 25 क्वेश्चन आएगा, क्योंकि इसमें कंपलसरी है इंग्लिश, क्योंकि SSC MTS का इसलिए इसमें कंपलसरी है, इसमें आपका इंग्लिश आता है। अब आपको जीके और जनरल अवेयरनेस मतलब जीए आपका 25 क्वेश्चन इससे आएगा, टोटल मिला के आपका इसमें 50 क्वेश्चन रहेगा और 150 मार्क का रहेगा। ये सारा डेटा आपको क्लियर होगा, कोई कंफ्यूजन होगा तो आप लोग कमेंट कीजिएगा, एक सेपरेट वीडियो बना के हम फिर से आपको हम समझा देंगे। चैनल पर नए होगा तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। यह था पेपर वन और पेपर टू। अब हमने सारा डेटा हमने क्लियर कर दिया। पेपर वन आपको पास करना अनिवार्य है, नहीं तो आप सेकंड पेपर देने के लिए नहीं पाओगे, आपका सेकंड पेपर चेक नहीं होगा। ये आपको हमने पहले ही क्लियर कर दिया। अब पहले आप फिजिकल टेस्ट समझ लीजिए, जो कि आपका एमटीएस के लिए हम यहाँ पे लिख भी दे रहे हैं। अगर आप एमटीएस के लिए फॉर्म अप्लाई करते हो, अगर एमटीएस के लिए फॉर्म अप्लाई करते हो तो आपका इसमें फिजिकल टेस्ट नहीं होगा, नहीं आपकी हाइट मांगी गई है उसमें, नहीं आपका चेस्ट मांगा गया है, नहीं आपका इसमें रनिंग होगा। हमने आपको क्लियर कर दिया। अगर आप हवलदार के पोस्ट पे अप्लाई कर रहे हो फॉर्म तो आपका इसमें हाइट जो मांगा गया है जनरल ओबीसी डब्ल्यू एच अस्सी का आपका एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर है, तो आप इसमें फॉर्म अप्लाई कीजिएगा हवलदार के पोस्ट पे। और हवलदार के पोस्ट पे जो आपका चेस्ट मांगा गया है इक्यासी से छियासी सेंटीमीटर आपका इसमें चेस्ट मांगा गया है। और आपको जो रनिंग करना है मेल कैंडिडेट को 1600 मीटर रनिंग होगा, 1.6 किलोमीटर आपका इसमें रनिंग होगा। आपको इसमें 15 मिनट टाइम मिलेगा, नॉर्मल है, आप बड़े एजी से निकाल लोगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। 15 मिनट आपको बहुत ज्यादा टाइम मिल रहा है। 1600 मीटर रनिंग होगा। फीमेल के लिए ऑल कैंडिडेट का जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस का एससी एसटी का आपका एक सौ बावन सेंटीमीटर इसमें हाइट मांगा गया है। आप लोगों का अगर है तो आप लोग इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकती हो, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। और आपको जो रनिंग करना है एक किलोमीटर रनिंग होगा, आपको 20 मिनट टाइम मिलेगा, बड़े आराम से आप लोग निकाल लोगे, कोई दिक्कत आप लोग नहीं होगा। आप लोग अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि इसमें सबसे मेन है आपका मेन सिलेबस पेपर वन और पेपर टू। इसी के आधार पे आपका इसमें मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा। और एसएससी की जॉब भी बहुत अच्छी होती है, आप लोगों को भी पता होगा। सैलरी भी आपकी हजार सात सौ से लेके उनहत्तर हजार एक सौ रुपये तक पर मंथ आपका इसमें सैलरी भी दी जा रही है। कोई भी डाउट होगा तो आप लोग कमेंट कीजिएगा, हम एक सेपरेट वीडियो बना के आप लोग फिर से समझा देंगे सही से आप लोगों को। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करके टेलीग्राम आप ज्वाइन कर लीजिएगा। हम डेली अपडेट आपको जॉब के बारे में देते रहते हैं।